बिस्मिलाहिराह्मानिराहिम अस्सलामु अलेकूं तो कैसे हैं आप साथ मैं हूँ आपका होस्त आपका दोस्त हावर इकबाल और आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग अपने इंटरनेट की स्पीड को टेस्ट कर सकते हैं बहुत से इंटरनेट परवाइडर्स आपसे बोलेंगे कि हम आपको 20 MB, 50 MB या 100 MB की इंटरनेट की स्पीड परवाइट कर रहे हैं लेकिन आपको इस बात का बिल्कुल भी नालिज नहीं होगा कि कितने MB की स्पीड एकुरेट आप रसीव कर रहे हैं तो अगर आप इस चीज़ को चेक करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अभी नकाव ने मेरा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी जरूर सबस्क्राइब करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन्स मिलती रहें तो चलने अपनी वीडियो का आगास करते हैं सबसे पहले आपने अपने मुबैल में प्ले स्टोर को ओपन करना है Play Store को Open करने के बाद सर्च बार में आपने कुछ इस तरह से Type करना है Speed Test और जैसे ही आप Speed Test को Type करेंगे तो आपके सामने एप आएगी Speed Test by Okla आपने Simply इस एप को Install कर लेना है ये बहुत ही famous और बहुत ही अच्छी एप है इंटरनेट की Speed को Check करने के लिए 1,000,000 प्लस इसकी Reviews है और 100,000,000 प्लस ये Download हो चुकी है 20 MB की ये एप है तो ये मेरे Mobile में इंस्टाल हो चुकी है Simply आपने इसको Open करना है इंस्टाल करने के बाद इसके बाद ये आप से कुछ permissions वगएरा मांगेगी आपने उनको Log कर देना है तो उन permissions को Log करने के बाद इस तरह का Main Interface आप लों के सामने आजाएगा यहां पर आपको नजर आएगा Connections में Multi और Single लिखा हुआ है Multi लिखा हुआ है कि में भी आप के पास जो आप Wi-Fi यूज़ कर रहे हैं उसके साथ Multiple Devices Connect हो तो अगर आपके Wi-Fi के साथ Multiple Devices Connected है तो आपने Multi को Select करना है लेकिन अगर आप अकेले अपने Wi-Fi को यूज़ कर रहे हैं तो आपने Single वाले Option को Choose करना है इसके बाद नीचे आपको Server नजर आएगा आप Server को Change करके जो आपका Near-East Server है आप उसको Choose कर सकते हैं चुँके मैं गुजरात में रहता हूँ और मेरा Near-East Server जो है वो गुजराँ वाला है तो इसलिए मैं इसी को Select करूँगा यह आप यहाँ से List देख सकते हैं Server की इसके बाद नीचे आपको Connect Communication नजर आ रहा है इसका मतलब्य है कि अगर आप Jazz यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर Jazz लिखा हुआ आएगा अगर आप PTCL Connect यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको PTCL Broadband लिखा हुआ नजर आएगा तो यहाँ पर Simple आपने Go के बटन पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप Go एक बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके इंटरनेट की स्पीड मेईर होना स्टार्ट हो जाएगी तो मैं 16 MB का पैकेज यूज कर रहा हूँ तो मेरे इंटरनेट की स्पीड आप देख सकते हैं मुझको बिल्कुल एकुरेट 16 MB ही मिल रहा है मेरे डाउनलोड की स्पीड सारे 17 MB पर सेकंड और अपलोड सारे 15 MB पर सेकंड मतलब के मुझको काफी अच्छा इंटरनेट मिल रहा है तो दोस्तो आज की इस वीडियो को इतना ही मजीद मिलते हैं है अपने नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए अल्ला हाफीज दौाओं में याद रखिएगा